अमृतसर रेल हादसा। इकसठ जिंदगियाँ लीलने वाली किलर ट्रेन की तस्वीरें प्लस फॉलो करें। अमृतसर के जोड़ा फाटक इलाके में रावण दहन देख रहे लोगों को ट्रेन ने कुचल दिया। ट्रैक पर लोग रावण दहन देख रहे थे, तभी डीएमयू ट्रेन इन लोगों पर मौत बनकर बरसी। सिर्फ पांच सेकेंड में चारों तरफ मौत का भयानक मंजर पसर गया। हादसे में मरने वालों की संख्या बढ़कर इकसठ हो गई है, वहीं सत्तर से ज्यादा लोग घायल हैं। कईयों की अब तक पहचान नहीं हो पाई है। शवों के क्षत-विक्षत होने की वजह से पहचान में भी काफी दिक्कत हो रही है। हादसों की वजह से लोगों में काफी गुस्सा है। वे भीषण हादसे के लिए प्रशासन को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। खुफिया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्थानीय लोग आज रेलवे ट्रैक पर लाशों के साथ प्रदर्शन कर सकते हैं। इस बीच मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह भी घटनास्थल का दौरा करेंगे। देर रात केंद्रीय रेल राज्यमंत्री मनोज सिन्हा ने घटनास्थल का दौरा किया था। पुलिस कमिश्नर ने मृतकों और घायलों की संख्या की पुष्टि की है। ट्रेन हादसे में जख्मी हुए लोगों का तरणतारण, जालंधर, गुरदासपुर और अमृतसर में इलाज चल रहा है। इनमें से कई की हालत गंभीर बताई जा रही है। लोग रेलवे प्रशासन और सरकार की लापरवाही से गुस्से में, इसलिए किसी भी स्थिति से निपटने के लिए भारी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। नवजोत सिंह सिद्धू घायलों का हाल चाल लेने और स्थिति का जायजा लेने के लिए अमृतसर के सिविल अस्पताल पहुंचे। आज सुबह दिल्ली से अमृतसर पहुंचे पंजाब सरकार में मंत्री सिद्धू ने एबीपी न्यूज से खास बातचीत में कहा, यह हादसा है, दुखद है, असहनीय है। राजनीतिक रोटियां सेकने का मामला नहीं है, उंगलियां उठाने का मामला नहीं है। इस बोझ को बांटने का समय है। जानमाल की रक्षा करनी होगी। जो हुआ वो इंसान को बेबस कर गया। किसी ने सोच समझ कर नहीं किया या किसी ने जानबूझकर नहीं किया। अमृतसर ट्रेन हादसे के लिए कौन जिम्मेदार है? अपनों को खोने वाले सीधे तौर पर स्थानीय प्रशासन को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं और रेलवे अतिक्रमण को। वहीं पंजाब सरकार ने जांच के बाद जिम्मेदारी तय करने की बात कही है। रावण दहन कार्यक्रम के दौरान हुए हादसे के लिए लोग कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू की पत्नी नवजोत कौर सिद्धू पर भी सवाल उठा रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि कौर हादसे के वक्त मौजूद थी। सवाल उठ रहे हैं कि आखिर जिस आयोजन की इजाजत प्रशासन ने नहीं दी, उस कार्यक्रम में नवजोत कौर सिद्धू क्यों पहुंची।